नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। मैं हूं नीरज और चलिए आज अपडेट करने जा रहा हूं। वो अपडेट है आपका सेमेस्टर फोर बैकलॉग एग्जामिनेशन से रिलेटेड। GE Paper Sem IV में जो GE Paper होने वाला है उससे रिलेटेड भी मैं अब बात करने जा रहा हूं। Datesheet आपका आ चुका है, उसमें किसी तरह का कंट्राडिक्शन हो रहा है उसके रिगार्डिंग मैं बात करने जा रहा हूं। तो अंत तक वीडियो में आप बने रहेंगे, सारा पॉइंट को मैं एक एक करके क्लियर करने जा रहा हूँ। तो अभी देखिए, ये जो आपको दिख रहा है डेस्कटॉप में, आपका ये जो स्क्रीन में दिख रही है कि आपका डेट सी मतलब कि Datesheet तो निकाला गया है, ये आपका पेमेंट करने के लिए आपका नोटिस निकाल दिया गया है। तो आपका पेमेंट होने वाला है, मतलब कि फॉर्म फिलअप होने वाला है एक जुलाई दो हज़ार तेईस से लेकर के सात जुलाई दो हज़ार तेईस तक में आपका पेमेंट होने वाला है। और अगर मान लीजिए इतने बीच में आप नहीं कर पाते हैं तो आपका आठ से लेकर के नौ तक में, मतलब आठ और नौ तक में आपको लेट फाइन के साथ में फी पेमेंट करना होगा। और अगर आप फ़ी पेमेंट नहीं कर पाते हो तो फिर आपको बैकलॉग का जो एग्जामिनेशन है वो देने के लिए नहीं देने को दिया जाएगा। या GE Paper में आप अगर अपेयर हो रहे होंगे तो GE Paper का एग्जामिनेशन नहीं दे सकते हैं अगर आप फॉर्म नहीं फिलअप करते हैं। तो ख़ास बात ध्यान देंगे, फॉर्म फिलअप आप ज़रूर करेंगे। तो यहाँ पर आप बात करें कि आपका जिनका बैक लगा हुआ है सेशन क्या क्या है, तो सेशन की बात करें तो दो हज़ार सत्रह से लेकर के बीस, दो हज़ार अठारह से लेकर के इक्कीस, दो हज़ार उन्नीस से लेकर के बाईस और दो हज़ार बीस से लेकर के दो हज़ार तेईस के स्टूडेंट जो हैं सेमेस्टर फोर में जिनका इन सेमेस्टर में बैक लगा हुआ है वो आपका इसमें आप फ़ी पेमेंट करना है। तो फ़ी पेमेंट करने के लिए क्या करना होगा, मारवाड़ी कॉलेज के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइएगा, W W W dot marwari college Ranchi dot A C dot in पे, वहाँ पर क्लिक here fee payment पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद में आपको सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, तो इसमें end semester exam fee semester four only backlog GE Paper, only backlog GE Paper है, जिनका GE Paper है बस वो उनको सेलेक्ट करेंगे, और जो नॉर्मल है उनका जिनका बैक लगा हुआ है end semester exam fee semester four का क्लिक करेंगे। लॉगिन विथ करेंगे, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जो है और डेट ऑफ बर्थ उसके साथ में लॉगिन करेंगे और अपना पेमेंट का इनिशिएट करेंगे। और उसके बाद में आपकी जानकारी के लिए बताना होगा, detail of the examination fee will be dispatched by the examination through online challan. Online चालान के थ्रू आपका आ, जो डिटेल ऑफ एग्जामिनेशन फ़ी जो है वो डिस्पोज कर दिया डिस्पैच कर दिया जाएगा एग्जामनी एग्जामिनी को ऑनलाइन चालान के थ्रू। तो जो आपका चालान निकलेगा वो चालान को अच्छे से आप डाउनलोड करके रख लीजिएगा। तो यहाँ पर बात करें कि आपका जो पेमेंट जो है तो B S C B A का बात करें, जो जिन, जिनका प्रैक्टिकल होगा उनको पाँच सौ पचास रुपये देना होगा, बी ए नॉन प्रैक्टिकल को चार सौ पचास, बी कॉम के लिए चार सौ पचास देना होगा। वहीं पर बी बी ए की बात करें तो सात सौ, B S C C A, C M, I T, biotech, C N D का तो आठ सौ, वहीं बी ए फैशन डिजाइनिंग का है तो आठ सौ रुपये देना होगा। तो आपकी जानकारी के लिए ये भी बताना चाहेंगे कि यहाँ पे जो सेमेस्टर फोर का टेंटेटिव डेट जो है, मतलब टेंटेटिव नहीं, ये कॉमर्स कर दिया गया है कि आपका एग्जामिनेशन जो है बारह जुलाई से होने वाला है। मैं अभी आपको Datesheet के साथ में भी बताने वाला हूँ। वहीं पर स्टूडेंट के लिए यहाँ पे क्लियर किया गया, student who have not appear in any of the paper in mid semester examination semester four are not eligible to pay examination fee. अगर मिड सेमेस्टर एग्जामिनेशन आप नहीं दिए हैं तो आप उसमें अपेयर नहीं हो सकते हैं। बैक पे, बैक पेपर स्टूडेंट को पेमेंट करना होगा तीन सौ पचास रुपये अप टू थ्री पेपर। अगर तीन पेपर से ज़्यादा होता है तो फुल फी आपको पेमेंट करना पड़ेगा। तो ये खास बात को ध्यान रखिएगा।
वहीं पर the interested student UG semester UG 2017 से 20 और 18 से 21, तो मतलब कि आपका जो जी पेपर का एग्जामिनेशन है 2017 से 20 के स्टूडेंट और 2018 के स्टूडेंट बैच वाले जो हैं, और जो यहाँ पर लिया गया है who wish to have two generic elective in their course curriculum may also deposit fee, मतलब ये आपका इंटरेस्ट बेसिस पे है। तो आप जो सेमेस्टर वन में एग्जामिनेशन दिए होंगे उसके लिए पेमेंट किए होंगे, तो अब सेमेस्टर फोर का आ चुका है, सेमेस्टर फोर के लिए आपको पेमेंट करना होगा। पेमेंट करेंगे तभी आप जी पेपर का एग्जामिनेशन दे पाएंगे, नहीं तो अन्यथा जी पेपर का भी एग्जामिनेशन आप नहीं दे पाएंगे। ये खास बात को ध्यान रखिएगा कि आपको अगर एग्जामिनेशन देना है तो आपको पेमेंट करना होगा। जी पेपर जो आप जिनका भी है 2017 से 20 और 18 से 21 के स्टूडेंट, वो खास बात का ध्यान रखें कि आपका सेमेस्टर फोर का भी हो रहा है, सेमेस्टर वन का हो चुका है, ये सेमेस्टर फोर का होगा, उसके बाद में सेमेस्टर थ्री और टू का बच जाएगा, उसका जब नोटिस आएगा मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। अभी एडमिट कार्ड आप देखिए, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए एडमिट कार्ड डायरेक्टली निकाल दिया गया है कि आपका बारह से लेकर के आपका जो एग्जामिनेशन स्टार्ट होगा वो सत्रह तक चलेगा। तो इसमें जो है ये जो एग्जामिनेशन आपको बताया जा रहा है ये आपका एग्ज़ाम होगा तो marwari college के प्रेमिसेस में होगा, मतलब कि आपका होम सेंटर होगा, आपका सेंटर बाहर में नहीं दिया जाएगा जिनका बैकलॉग है और जी पेपर का जिनका एग्जामिनेशन है। तो यहाँ पर अभी कुछ स्टूडेंट का ये क्वेरी आ रही है कि आपका जो marwari ranchi_university जो पीजी कर रहे हैं ranchi_university से, उनका जो है डेट जैसे चौदह का जो डेट है और वहीं पर बात करें उन्नीस का डेट है तो वो आपका कोलैप्स कर गया है कि मतलब कि marwari college में आपका जी पेपर का एग्जामिनेशन हो गया है और आपका ranchi_university की तरफ से भी एग्जामिनेशन का डेट सेम डेट पे कोलैप्स हो गया है। तो इसके लिए मैंने आ, सर को मैसेज कर दिया है, आ, प्रिंसिपल सर ने से बात चल रही है। अब जो भी अपडेट होगा उसके लिए अगर रिवाइज किया जाता है डेट शीट तो मैं डेट शीट को अपडेट कर दूंगा, तो रेगुलर बने रहेंगे NKP Production के साथ ताकि आपको हर तरह का अपडेट मिलता रहेगा। और अगर आप तुरंत अपडेट जाते हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे लिंक दिया हुआ है हमारा NKP Production का, उसमें आप व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए ताकि आपको क्विक अपडेट मिलता रहे। तो वही आपका ये खास बात है कि जी पेपर जिनका जिनका है वो जी पेपर का भी इसमें इंक्लूडेड है, तो आप जा कर के एक बार ज़रूर देखिए। आपका देखिए ऊपर में जैसे कि ये दो तरह का करके दिया गया है, तो यहाँ पर आप खास बात के ये देखिएगा कि यहाँ पर बैकलॉग जो है उनके लिए ये फर्स्ट पेज में है, और वहीं पर आपका जी पेपर का जो, जो दो हज़ार सत्रह से लेकर बीस और अठारह से इक्कीस के हैं उनका यहाँ पर खास यहाँ पर दिया गया है जो फर्स्ट सिटिंग और सेकंड सिटिंग में होगा। तो जी पेपर वालों के लिए जो सेमेस्टर फोर का एग्जामिनेशन देंगे वो बारह से लेकर के सत्रह के बीच में देंगे। तो पहले पेमेंट कीजिए, पेमेंट करने के बाद में आपका एग्जामिनेशन होगा। अगर इसमें किसी तरह का रिवाइज्ड होता है या तो किसी तरह का चेंजेज होती है मैं अपडेट जरूर करूंगा। बने रहेंगे NKP Production के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।